नमस्कार भारत वानी से मैं कविता प्रस्तत हूँ, महाकवि जैशंकर प्रसाद रचित कामाईनी महाकावि पराधारित मेरी शिंखला की चौथी कड़ी के साथ हमारे नायक मनु, सर्ग के अग्रदूत, देवों के एक मात्र अवशेश वहीं बैठे हैं, हिमगिरी के उत्तुंग शिखर पर, शिला की शीतल छाह हमें प्रलय का प्रवाः थम चुका है, नैनों से बहते आंसू सूख चुके हैं, महावट से वनी नौका थपेड़े खा खा कर अब स्थिर हो चुकी है कुछ समय पहले तक प्राणों की रक्ष्या का प्रश्न था, अब वो हल हो गया, तो कुछ नए प्रश्न उठ खड़े हुए है, कुछ अतीच के कारण, और कुछ भविश्य के हेति, मनु के मस्तक पर गिरी चिंता की रेखाएं, प्रयास रथ हैं उनका उत्तर खोजने में आह सर्ग के अग्रदोत, तुम असफल हुए विलीन हुए, भक्षक या रक्षक जो समझो, केवल अपने मीन हुए फ्रिदय से एक दुख भरी आह निकलती है सोचकर, कि इस तुथरी पर इस सर्ग में, इस युग में, जो अग्रदूत बनकर आये थे, जो सर्व प्रथम स्रिजित हुए थे, वो देव, जो कहते थे, कि वे अमरत्व प्राप्त हैं, आज अंतता असफल हो गए हैं, नश्ट हो गए हैं, सब जिस प्रक्रती से जन्मे थे, उसी में, विलीन हो गए हैं, समझ में नहीं आता कि तुम भक्षक थे या रक्षक, या फिर रक्षक के भेश में चिपे हुए थे तुम भक्षक, वैभव विलास में ऐसे डूबे कि अपना शौर अपना कर्तब भूल गए, तुम्हारे अतिक्रमण ने तुम्हारे अपने अस्तित्व को ही मिटा दिया, मीन की भाति जैसे एक बड़ी मचली छोटी मचली का भक्षन करती है, तुमने अपनों का ही शोशन किया, अपनी ही जन्मदात्री प्रकृति का मान न रखा गया दमसे, और परिणाम समक्ष है, तुम अपने ही मीन हो गए, निगल गई है, प्रकृति तुम्हें इस सत्य को स थापित करके कि आमरत ही कुछ नहीं, और आमरत को शरीर करें, केवल सत्कर्मों का है। तेरा प्रत्यावर्तन, उसी वासना की उपासना वह तेरा प्रत्यावर्तन, आन्धी, तुफान, धीशन, वर्षा, बिजली, गूकम और नजाने कितने तरह तरह के संकेत दिये थे प्रकृति ने, निरंतर लौट लौट कर चेत आया था, पूर्वु सूचना दी थी, लेक संकेत नहीं हुए, सभी संकेतों की अंदेखी करते रहे हैं, और दिनरात अपनी वासना पूर्ती में वैभव विलासिता में ही डूबे रहे हैं, और अंततर विनाश को प्राफ्वे, मन दीपों के अंधकार मैं, अरे निराशा पूर्ण भविश्च, देव दंभ के महा मेध में, सब कुछ ही बन गया हविश्च, मन दीपों के अंधकार मैं, अरे निराशा पूर्ण भविश्च, देव दंभ के महा मेध में, सब कुछ ही बन गया हविश्च, अंधक दीपों की चमक, मनियों की चका चौंध भी, उनके उस अंधकार को रोकने पाई, मिटाने पाई, भविश्च दिशाहीन हो गया, निराशा पूर्ण हो गया, खो गया, समाथ हो गया, देवताओं के दंभ, अहिंकार वव्यसन से जो महा विनाश हुआ, उस महा यग्य में उनका सर्वस्व हविश्च बन गया, उस महा मेध की, अगनी की भेट चड़ गया उनका सब कुछ, अरे अमरता के चमकिले पुतलो तेरे ये जैनाद, काप रहे हैं, आज तत धन बनकर मानो धीन विशाद, अरे अमरता के चमकीले पुतलो तेरे जैनाद काँप रहे हैं आज प्रतिध्वन बनकर मानो दिन विशाबो अरे देवताओं अरे अमरता के चमकीले पुतलो यह प्रलय की हुंकार कुछ और नहीं है प्रतिध्वन है तुम्हारे उन्हीं जैनादों की जो कभी अमरत्व के घमंड में मतवालि होकर तुमने किये थे तुम स्वयम को अमरता का प्रतीक अविजित समझते थे लेकिन तुम देव कहां थे तुम तो मात्रचन की ले पुतले थे कृत्रिम बनावटी दिखावटी था तुम्हारा शौर्य देवत्व सदाचार आंतरिक बल आज देखो वो पुतले धराशाई हो चुके हैं तुम्हारे जैनाद जो कभी समस्त ब्रह्मांड में गुजा करते थे आज बदल चुके हैं दीन विशाद में दया की भीक मांगते कमपन में दुखमय क्रंदन में प्रक्रति रही दुर जे पराजित हम सब थे भूले मद में भोले थे हाँ तिरते केवल सब विलासिता के नद में प्रक्रति रही दुर जे या पराजित हम सब थे भूले मद में भोले थे हाँ तिरते केवल सब विलासिता के मद में मन भी प्रतने दित उन्हीं देवों के हैं इसलिए सब को भी इस पराजय का भागीदार मानते हुए कहते हैं कि हम भूल गए थे कि प्रक्रति तो सदैविय अपराजित रही है मद मत हम जानकर भी अन्जान बन भोले बन सचंद तैरते थे उस विलासिता के नद में किसी कांखुश स्विकार नहीं था हमें नहीं जानते थे हम कि एक दिन जब प्रक्रति की सहन शीलता की सब सीमाएं तूट जाएंगी तब यही जल प्रलाय बन कर हम पर तूटेगा और बहा ले जाएगा अपने साथ हमारा सर्वस हमारा स्तित्व वे सब डूबे डूबा उनका विभव बन गया परावा उमर रहा था देव सुखों पर दुख जलदे का नाद अपार वे सब डूबे डूबा उनका विभव बन गया परावार उमर रहा था देव सुखों पर दुख जलदे का नाद अपार देवता सब तो डूबे ही लेकर उनका सुख ऐश्वर्य वैभव सब कुछ उनके साथ ही तले की भेट चड़ गया पारावार यानि अथा समुद्र ने ग्रस लिया सब जिसका पार भी पाना असंभव सुख के समय जो जलद्वनी जो कलनाद बड़े सुरीले प्रतीत होते थे वही आज दुख के विशाद के नाद बन गए हैं उनकी विलासिता की नदियां सब प्रलयांकारी समुद्र का रूप ले चुकी हैं अंतर नहित्स कर चुकी हैं सब कुछ शपने भी दर रहे वहन मुक्त विलास हुआ क्या सपन रहाया चलना थी देव सिष्ट की सुख विभावरी ताराओं की कलना थी वहन मुक्त विलास हुआ क्या सपन रहाया चलना थी देव सिष्ट की सुख विभावरी ताराओं की कलना थी अब जब सोचते हैं मनूं तो उन्हें लगता है कि वो देवों का उन्मुक्त विलाव स्वच्चन्द सुख ऐश्वर क्या सचमच कभी था भी या नहीं देव स्रिष्टी की छटा ही निराली थी मानवसंख तारों की अद्भुत रचना से सजी सुख विभावरी हो जगमगाती हुई रात्री हो लेकिन अब शंका होती है कि वैसा स्वपन था या कल्पन या मात्र भ्रम था या फिर कोई छलावा चलते थे सुर्भित अंचल से जीवन के मधु मैन श्वास कोला हल में मुखरित होता देव जाती का सुख विश्वास चलते थे सुर्भित अंचल से जीवन के मधु मैन श्वास कोला हल में मुखरित होता देव जाती का सुख विश्वास जहां चाहते थे निडर निर्भय विचरण करते थे देव जहां से गुजर जाते थे बातावरं को सुर्भित कर जाते थे महका देते थे मानो उनका मदुमे जीवन ही उस सुगंधित सुरुभी को बिखे रहा मनो वायू बनकर उनी की श्वासें प्राण प्रवाहित कर रही हो सर्वरवर उत्सव किसी उल्लास पूर्ण चहल पहल कोलाहल साज सज्जा देवजाती के सुख में जीवन और उनके उस विश्वास को इंगित करती थी कि वे सर्व शक्तिमान हैं सर्वग्य हैं अनश्वर हैं अमर हैं अजेय हैं सुख केवल सुख का वह संग्रह केंद्री भूत हुआ इतना छाया पत में नवत शार का सघन मिलन होता जितना उनका वो सुख और उन सुखों का संग्रह इतना अधिक हो गया था अति हो गई थी इतनी कि उसका पुना विगटन तो आवश्यम भादी था किसी से माटना नहीं चाहते थे, किसी को देना नहीं चाहते थे मानो केवल उनी का अधिकार था सुख समृत्धी पर ठीक उसी तरह जैसे छाया पति यानि आकाश गंगा की थंड़क पाकर तुशार के कण, सगन हिनकणों में परिवर्तित्तो हो जाते हैं और फिए हीरे की तरह जगमगाते हैं, दमकते भी हैं, रात्री भर लेकि रात्री के घटते ही, रात्री के चलते ही उनका पुना तरल होना निश्चित है जा से उत्पन्म हुए हैं, उसी जलतत्व में विलीन होना निश्चित है भूल गए थे देव, कि उनकी उत्पत्व प्रकृति सी हुई है और उसी प्रकृति में एक दिन उन्हें विलीन होना है सब कुछ थे स्वायत विश्व के बलवैभव आनंद अपार उद्वेलित लहरों सा होता उस समृधि का सुख संचार सब कुछ थे स्वायत विश्व के बलवैभव आनंद अपार उद्वेलित लहरों सा होता उस सम्रिद्ध का सुख संचार याद कर रहे हैं उस देवत्व को मनुः जब संपोन स्वायत पता थी देवताओं की निरंकुष अधिकार था समस्त विश्व के बल वैभव पर सुख एश्वर आनंद विलास पर समुद्र की लहरों की तरह उद्वेलित होती थी उनकी सम्रिद्धी निरंतर बढ़ती ही जा रही रही असीम सुख था और किसी का हस्तक शेप न जाना था और न माना था स्रिष्टी के स्वामी मान बैठे थे स्वायम को अतीत की उन्ही स्मृतियों में जा पहुँचे हैं मनु और एक करके द्रिष्य उस स्वानिंद युग के चित्रपट की भात उनकी आँखों के सामने से गुजर रहे हैं आते हैं और धूमिल हो जाते हैं आज मनु को यहीं उनकी यादों के साथ और कुछ समय छोड़ देते हैं चलते हैं लोटेंगे तो फिर पढ़ेंगे उनकी उन चिंचन लेखाओं को और जानेंगे कि कैसा था देवों का अतीत क्या हुआ जो वो इस अंत को प्रात हुए प्रतिक्षा की जेगा शीगर लोटोंगी नमस्तार जै भारत जै शंकर